नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी और आप इस समय देखना शुरू कर चुके हैं अपना खास कार्यक्रम बिहार समाचार, खबर बिहार। तो बिहार समाचार में हम खबरें लेते हैं, बिहार की बातें करते हैं, बिहार की, बिहार के खबरों के साथ साथ देश दुनिया में क्या कुछ चल रहा है तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं अपडेट। बिहार में शिक्षा रोजगार का क्या है हाल और गांव की सरकार को लेकर क्या कर रही है बिहार सरकार, तमाम खबरों से हम आपको कराते हैं अपडेट। बिहार में सत्ता की गलियारों में क्या कुछ चल रही है और रोजगार को लेकर क्या हुई है ऐलान, तो वही बिहार के नियोजित शिक्षकों ने क्या अपनाई है रणनीति, तमाम खबरों से हम आपको करेंगे आज अपडेट। आपको बता दें कि बिहार के सत्ता में आज बहुत बड़ा दिन था। आज बिहार सरकार की फ्लोर टेस्ट थी, नीतीश सरकार की फ्लोर टेस्ट थी, जिसमें सरकार पास हो गई है, यानी Nitish Kumar पास हो गए हैं, आरजेडी फेल हो गई है। यानी कि एक बार फिर से बिहार में Nitish Kumar की सरकार बरकरार रह गई, बच गई। सीएम Nitish Kumar ने बड़ा खुलासा किया है, आरजेडी के लोग सरकार में कमाई कर रहे थे, विधायकों को लाखों लाख दे रहे थे, हमको सब पता चल गया है, हम सबकी अब जांच कराएंगे। यह बड़ी बात सदन में बिहार के मुख्यमंत्री ने बड़ा खुलासा करते हुए कहा है। वहीं पीएम मोदी 14 फरवरी को अबू धाबी में पहले हिंदू मंदिर बोचानसनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था मंदिर का करेंगे उद्घाटन। इधर रामलला की मूर्ति बनाने वाले को सम्मानित किया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक के मैसूर में सुतुर जात्रा महोत्सव कार्यक्रम में अयोध्या के राम मंदिर में विराजमान भगवान रामलला की प्रतिमा बनाने वाले मूर्तिकार अरुण योगीराज को सम्मानित किया। यहीं आपको बता दें कि भ्रष्टाचार के मुद्दे पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने आरजेडी को सदन में घेरा। बिहार विधानसभा में विश्वास प्रस्ताव पर बहस के दौरान एनडीए नेताओं ने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर आरजेडी को जमकर घेरा। दोनों डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा से लेकर सीएम Nitish Kumar तक ने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर लालू परिवार को जमकर घेरा। काफी गहमागहमी माहौल गहमागहमी माहौल रही, दोनों तरफ से सवाल जवाब हुए। वहीं विश्वास मत पास, सियासत आर पार। सीएम Nitish Kumar ने विश्वास मत हासिल कर लिया है। सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच जमकर तू तू मैं मैं हुई। खासकर तेजस्वी यादव ने नहले पर तो सीएम Nitish Kumar ने दहला चला दिया, यानी कि नहले पर सीएम की दहला पास कर गई। वहीं नंदकिशोर यादव अब होंगे स्पीकर। बीजेपी नेता नंदकिशोर यादव बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष बनने वाले हैं। आज सुबह यानी कि बीते दिन की सुबह साढ़े दस बजे नंदकिशोर यादव बतौर एनडीए उम्मीदवार नामांकन दाखिल करेंगे। यानी कि आज सुबह जो है वह एनडीए की रूप में, उम्मीदवार के रूप में अपना नामांकन दाखिल करेंगे नंदकिशोर यादव। वहीं बिहार के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर के परिवार ने पीएम मोदी से की मुलाकात, बेटे ने भारत रत्न देने के लिए जताया मोदी को आभार, तो प्रधानमंत्री को आभार जताया है। तो वहीं डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने कहा, जिस तरह की चाल खेला खेलने वाले लोगों ने चली, भ्रष्टाचार के युवराज को सीधे तौर पर बता दिया गया कि एक एक फाइल अब खुलेगी। ये लोग जिस तरह का तांडव दो दिन पहले कर रहे थे वो सारी पोल खुलेगी, अब छिपने वाली बात नहीं है। वहीं बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बीते दिन सदन में बिहार के राज्यपाल ने खुलेआम कह दिया, ऐलान कर दिया कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी की दर्जा मिलेगा। सरकार ने इसको लेकर पहले भी ऐलान किया है, इसमें कोई दो मत नहीं है। उन्होंने विस्तार से बताते हुए कहा कि नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा देना ही होगा, इसमें उनको तीन बार मौका मिलेगा। परीक्षा पास करने के बाद उन्हें राजकर्मी की दर्जा मिल जाएगी। उस सदन में बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी, उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा और जस्ट उनके सामने प्रतिपक्ष के नेता के रूप में सम्राट चौधरी और आरजेडी के तमाम और सत्ता पक्ष के भी तमाम लोग बैठे हुए थे। और आपको बता दें कि आज बिहार के नियोजित शिक्षक जो हैं पटना के गर्दनी बाग में जोरदार रूप से आंदोलन करने के लिए आज उतरने वाले हैं, उतरे हुए हैं, पहुंच रहे हैं। सुबह से उनकी भीड़ देखी जा रही है, काफ़ी संख्या उनकी पहुंचने की अनुमान भी लगाई गई है। इसी बीच बीते दिन ही शाम को, यानी कि शाम के समय ही के के पाठक के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी डीएम और डीपीओ को, डीओ को आदेश दिया कि शिक्षक विद्यालय में ही बने रहें, जिसको लेकर कई जिलों से पत्र निकाला गया कि आज के दिन किसी प्रकार की आकस्मिक अवकाश की छुट्टी नहीं मिलेगा। यहीं तक कई जिलों में यह भी कहा गया कि अगर आकस्मिक छुट्टी अगर किसी को आप दे दिए हैं तो फ़ोन करके उन्हें स्कूल में बुलाएं और कहें कि आपकी छुट्टी को रद्द कर दिया गया है। तो इस तरह से बिहार के नियोजित शिक्षक कहें कि हम मानने वाले नहीं हैं, हम अपनी हक की लड़ाई लड़ने के लिए पटना जरूर पहुंचेंगे। तो आज बिहार के नियोजित शिक्षक जो हैं पटना की धरती पर उतर रहे हैं। इधर सीएम Nitish Kumar ने नौकरी के लिए क्रेडिट लेने को लेकर तेजस्वी यादव पर जमकर साधा निशाना। Nitish Kumar ने कहा कि हमने सात निश्चय के तहत रोजगार दिया, पर आरजेडी उसका क्रेडिट लेने में लगा हुआ है, जो गलत है। इधर जदयू एमएलसी अशोक चौधरी ने कहा कि हमारे पास पहले भी बहुमत था, हमने अपने विधायकों को बरकरार रखा है। हमने पहले ही कहा था कि हम अपनी संख्या पार करेंगे और हमने ऐसा करके दिखा दिया है, ऐसा किया है। तो वहीं अब आपको अगला अगली खबर के रूप में बता दें कि स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव में जीती सरकार, सत्तारूढ़।
एनडीए ने विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया, जिस पर सदन में चर्चा के बाद हुई वोटिंग में सरकार की जीत हुई, जिसके बाद बिहार विधानसभा में स्पीकर को अपने पद से हटना पड़ा। तो यह भी एक दमदार खबर थी। और आपको बता दें कि खेला का अंपायर हम था, जीतन राम मांझी का यह बड़ा बयान आया है। सीएम Nitish Kumar ने विश्वास मत हासिल करने के बाद पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने अपने सोशल साइट एक्स पर पोस्ट कर लिखा है कि खेला के अंपायर हम थे, यानी कि हम पार्टी थे। तो यह भी एक बड़ा चौंकाने वाली ही बात है। लोग अनुमान लगा रहे थे कि सत्ता में इनकी सफलता नहीं हो पाएगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। <coughs> सदन में बहुमत, सड़क पर जश्न। सदन में बहुमत पास हुआ और बाहर सड़क पर जश्न मनाए गए। बिहार में विधानसभा में नीतीश सरकार के बहुमत हासिल होने पर जेडीयू और बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने जमकर जश्न मनाया। इधर शिक्षकों के खिलाफ के के पाठक का बड़ा एक्शन, मसाल जुलूस में शामिल शिक्षकों को चिन्हित कर कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। शिक्षकों में इसको लेकर हड़कंप मचा है, लेकिन पटना जाने के लिए लोग बिल्कुल तैयार हैं और छुट्टी लेकर भी वह पटना के लिए निकल गए हैं। इधर जेडीयू विधायकों के अपहरण का केस दर्ज, जदयू विधायक डॉक्टर संजीव और ई सुनील कुमार पर दो विधायकों के अपहरण का आरोप, धारा 142, 365, 343, 120 बी के तहत केस दर्ज किया गया है। वहीं आज विधानसभा घेराव करने वाले शिक्षकों पर डीओ को पत्र लिखकर एसीएस के के पाठक ने दिया है कार्रवाई करने का आदेश कि जो धरना प्रदर्शन में घेराव में भाग लेंगे उन पर कार्रवाई होगी। वहीं न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, क्योंकि युवराज ने हमें बंधक बनाए हुए हैं। अब खेला होवे ना ई बंगाल न कि खेला होवे बिहार में। तेजस्वी यादव के आवास पर रुके उनके विधायक विधायक तो यूट्यूबर मनीष कश्यप ने इसे अपहरण बताते हुए बड़ा हमला बोला है। एनडीए गठबंधन को बहुमत मिलने का दावा भी किया और अब देखिए कि क्या कुछ होता है। हालांकि अब जो है मनीष कश्यप विभिन्न लोगों से लगातार मिल भी रहे हैं। इधर विज्ञान विषय पर परियोजना तैयार कर पढ़ाएंगे अब शिक्षक कक्षा छः से आठ तक के लिए प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग मेला कल यानी कि आज से शुरू होगी, जो कल तक चलाई चलाई जाएगी। वहीं बालू खनन में उपयोग होने वाले चालानों की अब जांच होगी। सभी जिलों को बालू खनन और उनके परिवहन से जुड़े तमाम चालान की सघन जांच करने का आदेश खान एवं भूतत्व विभाग ने दिया है। अवैध बालू खनन पर रोक लगाने के लिए यह आदेश विशेष तौर पर दिया गया है। तो यह भी एक बड़ी खबर है।
इधर बता दें, हरिवंश ने कहा है कि समग्र विकास के लिए शिक्षा बेहद जरूरी है। वीर कुंवर सिंह निधि की वार्षिक आम सभा में उपसभापति ने बताया शिक्षा का महत्व। इधर हम आपको बताते चले कि विशेष जरूरत पर ही स्कूल भवन व शिक्षा कर्मी चुनाव में चुनाव कार्य में लगेंगे। शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव kkpathak ने सभी डीएम को लिखा पत्र, कहा अन्य विभागों के भवनों की तलाश करें, कमी कमी हो तो तभी हमारे भवन यानी कि शिक्षा विभाग के भवन का उपयोग करें। तो इस पत्र के बाद भी चर्चा का विषय बन गया है। वही लोकसभा चुनाव में दिव्यांग मतदाताओं को मिलेगी विशेष सुविधा, ईवीएम की बजाय पोस्टर बैलेट से करेंगे मतदान, मतदान केंद्र पर रैंप व्हील चेयर की रहेगी खास व्यवस्था। तो दिव्यांगों के लिए यह खास व्यवस्था होगी। विशेष जरूरत पर ही स्कूल भवन व शिक्षाकर्मी चुनाव कार्य में लगेंगे, इस बात को लेकर भी लगातार चर्चा बनी हुई है। इधर केंद्रीय बलों के लिए अब तेरह भाषाओं में होगी परीक्षा। सीएपीएफ ने में भर्ती के लिए कांस्टेबल यानी जीडी परीक्षा हिंदी और अंग्रेजी के अलावा तेरह क्षेत्रीय भाषाओं में कराया जाना ऐतिहासिक कदम है। यह पीएम मोदी के पीएम मोदी को दृष्टिकोण को सर को साकार करेगा। मैं अभ्यर्थियों को परीक्षा के लिए शुभकामनाएं देता हूं। अमित शाह केंद्रीय मंत्री ने यह बातें कही हैं। वे भारत के एनडीए में प्यार नफरत न फैलाएं, यानी कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने रविवार को आरोप लगाया है कि भाजपा और राष्ट्रीय स्वयंसेवक जो हैं नफरत फैला रहे हैं, जबकि इस देश के लिए एनडीए जो है प्यार है। तो इस तरह से राहुल गांधी लगातार बयान दे रहे हैं। इधर विकासशील ग्यारह वार्डों में बने बने नए भवनों का तय होगा संपत्ति दर कर। नए बसावट वाले क्षेत्र में कर निर्धारण के लिए निगम की टीम को घर पर बुला सकेंगे। तो यह भी एक बड़ा अभियान साबित होगा। तो यह थी आज की खास प्रमुख खबरें। कैमरे के पीछे हैं मिस्टर शाहिद। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।